हेलो दोस्तों, प्रयोग के आधार पर रंगों के अलग-अलग नाम भी कई बार आ, आ, पूछे जाते हैं। जैसे अगर हम पहले रंग की बात करें तो पहला है मोनोक्रोम। ठीक, मोनोक्रोम क्या होता है जिसको नहीं पता है वो जान ले कि मोनोक्रोम यानी कि जब भी आप किसी पेंटिंग में एक ही रंग का प्रयोग करके पूरी पेंटिंग ही कंप्लीट कर देते हैं तो उसी पेंटिंग को क्या बोलते हैं, मोनोक्रोम। एक ही कलर का मतलब यानी एक ही रंग के विभिन्न टोन, ठीक है, एक ही रंग में आप कहीं पे डार्क कलर, कहीं पे उसी का लाइट कलर आप यूज करके और पूरी एक पेंटिंग जब तैयार कर देते हैं तो वही होता है क्या, मोनोक्रोम। ठीक है, यानी कि एक ही पेंटिंग में एक ही रंग, एक ही रंग से पूरी पेंटिंग को तैयार कर देना और उसके विभिन्न टोन से उसी वही होता है मोनोक्रोम। ठीक है, लेकिन जब आप किसी पेंटिंग में एक से अधिक रंगों का प्रयोग कर देते हैं, ठीक है, एक ही पेंटिंग में जब एक से आप अधिक रंगों का प्रयोग कर देते हैं तो हो जाता है multi colour. ठीक है, multi colour. जब एक रंग का प्रयोग करते हैं तो मोनोक्रोम, और एक से अधिक रंगों का जब आप प्रयोग करते हैं तो वहाँ हो जाता है multi colour. ठीक है, आप जितना चाहे रंग यूज करें वहाँ पे हो जाएगा multi colour. और जहाँ रंग चक्र के आमने सामने के कलर की बात हो तो उसको बोलते हैं विरोधी रंग, और विरोधी रंग को क्या बोलते हैं, Complementary colour. ठीक है, रंग चक्र में आमने सामने के रंगों को क्या बोलते हैं, Complementary, यानी कि पूरक या विरोधी रंग भी हिंदी में बोलते हैं। ठीक है, उसी को इंग्लिश में Complementary colour भी कहते हैं। और रंग चक्र में आपस के रंगों को क्या बोलते हैं, Analogous colour भी बोलते हैं। Analogous colour, analogous colour यानी रंग चक्र में पास पास के रंगों को Analogous colour भी कहते हैं। ठीक है, तो ये चार रंग थे जिसके बारे में हम लोग, उम, बात किए। धन्यवाद।